नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है सूरज, आप देख रहे हैं SKTek YouTube channel और आज के video में हम लोग कंपेयर करेंगे POCO F5 5G smartphone को Vivo V27 5G smartphone के साथ। तो सबसे पहले display का बात करते हैं। POCO F5 5G में आपको मिलेगा 6.67 इंच का full HD plus AMOLED display, जिसमें आपको मिलता है 120 हर्ट्ज का refresh rate, HDR10+ का support, Dolby vision, 68 billion colours मिल जाएंगे इसमें आपको, 395 PPI density है, 1000 नीट्स का पीक ब्राइटनेस और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन, यानी कि जो display क्वालिटी है इसका काफ़ी ज़्यादा बेटर है। और वहीं vivo V27 में आपको मिलता है 6.78 इंच का full HD plus 3D curved AMOLED display, जिसमें आपको मिलेगा 120 हर्ट्ज का refresh rate, HDR10+ का सपोर्ट, 1 बिलियन कलर है यहाँ पर, 388 PPI density और 950 नीट्स का पीक ब्राइटनेस। वैसे तो display दोनों का ही अच्छा है, vivo थोड़ा सा कर्व होने के कारण अच्छा लगता है देखने में, लेकिन display क्वालिटी जो है एक्चुअल में वो POCO F5 5G का ज़्यादा बेटर है। लेकिन 3D curved edge display होने के कारण vivo थोड़ा सा देखने में खूबसूरत लगता है। Audio को बात करें तो POCO F5 में आपको 3.5 mm का जैक मिल जाता है, डुअल स्टीरियो स्पीकर भी मिलता है, लेकिन vivo में आपको ना 3.5 mm का जैक मिलेगा ना ही डुअल स्टीरियो स्पीकर मिलेगा। यहाँ पर आपको एक सिंगल स्पीकर मिलेगा। अब बात करते हैं Camera का, तो POCO F5 5G में आपको मिलता है 64 मेगापिक्सल का wide angle camera with OIS, साथ में मिलता है 8 मेगापिक्सल का ultra wide camera plus 2 megapixel का माइक्रो Camera. मेन Camera से 4K video at 30 FPS में रिकॉर्ड कर पाएंगे और 1080p का video 30, 60 and 120 FPS में रिकॉर्ड कर पाएंगे। Video रिकॉर्डिंग में यहाँ आपको जायरो EIS plus OIS का सपोर्ट मिल जाएगा, यानी कि एकदम smooth and steady video record कर सकते हैं। साथ में मिलता है 16 मेगापिक्सल का सेल्फी Camera, जिससे आप 1080p या 30 FPS में video रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं vivo V27 5G का बात करें तो यहाँ आपको मिलता है 50 मेगापिक्सल का wide angle camera with OIS। Main camera में सोनी IMX 766V का सेंसर लगा हुआ है। साथ में मिलता है 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड Camera और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो Camera. मेन Camera से 4K video at 30 and 60 FPS में रिकॉर्ड कर पाएंगे और 1080p video at 30 FPS में रिकॉर्ड कर पाएंगे। Video रिकॉर्डिंग में यहाँ भी आपको जायरो EIS plus OIS का सपोर्ट मिलता है, यानी कि एकदम smooth and steady video record कर सकते हैं। साथ में मिलता है 50 मेगापिक्सल का सेल्फी Camera और सेल्फी Camera में भी आप 4K video at 30 and 60 FPS में रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो यहाँ पर ऑल ओवर जो Camera का सेटअप है वो vivo V27 का काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। Vivo के Camera से आप अच्छा फोटो भी खींच सकते हैं, अच्छा सेल्फी भी ले सकते हैं और अच्छा video रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। परफॉर्मेंस का बात करेंगे, लेकिन उससे पहले इसका body dimension and build quality जरा देख लेते हैं। POCO F5 5G आता है 7.9 mm थिकनेस के साथ, 181 ग्राम वेट है, डुअल सिम मिल जाएगा यहाँ पर, लेकिन माइक्रो SD कार्ड का स्लॉट नहीं मिलता है। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का स्कैनर है, plastic frame and plastic back है, लेकिन यहाँ पर आपको IP53 का रेटिंग मिल जाता है, यानी कि डस्ट एंड स्प्लैश रेसिस्टेंट है, थोड़ा बहुत पानी बर्दाश्त कर सकता है। वहीं vivo V27 का बात करें तो ये आता है 7.4 mm थिकनेस के साथ है, 180 ग्राम वेट है, डुअल सिम यहाँ भी मिल जाएगा, लेकिन माइक्रो एसडी कार्ड का स्लॉट यहाँ भी नहीं मिलता है। साथ में मिलता है अंडर डिस्प्ले ऑप्टिकल फिंगरप्रिंट का स्कैनर, प्लास्टिक फ्रेम यहाँ भी आपको देखने को मिलेगा, लेकिन बैक में आपको ग्लास मिल जाएगा। बिल्ड क्वालिटी देखा जाए तो दोनों का ही लगभग लगभग सेम है, दोनों का ही एवरेज है, कुछ खास ज़्यादा बढ़िया नहीं। और नेटवर्क का बात करें तो poco F5 5G में आता है बारह 5G Bands, लेकिन vivo V27 5G में आपको मिलेगा सिर्फ सिक्स 5G Bands। हाँ, लेकिन जो भी इंपॉर्टेंट बैंड्स है वो आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, तो ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत। अब बात करते हैं परफॉर्मेंस का, तो poco F5 5G में आपको मिलेगा Qualcomm Snapdragon seven plus gen two four nanometer वाला Chipset, साथ में मिलता है LPDDR5 का RAM, UFS 3.1 का स्टोरेज, Antutu Score जो है नौ लाख इकतीस हज़ार के ऊपर का है। वहीं vivo V27 5G का बात करें तो ये आता है MediaTek Dimensity seven two double zero four nanometer वाला Chipset के साथ, साथ में मिलता है LPDDR5 का RAM, UFS 3.1 का स्टोरेज, Antutu Score जो है छः लाख तेरह हज़ार के आसपास आता है। परफॉर्मेंस तो वैसे दोनों का ही अच्छा है, लेकिन poco F5 5G का परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। सॉफ्टवेयर का बात करें तो poco F5 5G में आपको मिलता है Android 13 MIUI 14 for Poco के साथ में, साथ में मिलेगा दो OS upgrade प्लस तीन साल का सिक्योरिटी अपडेट। वहीं Vivo V27 5G में आपको मिलता है Android 13 Funtouch OS 13 के साथ में। बैटरी का बात करें तो poco में आपको मिलेगा पाँच हज़ार M H battery sixty seven watt fast charging के साथ में, और vivo में आपको मिलेगा चार हज़ार छः सौ M H battery sixty six watt fast charging के साथ में। प्राइस का बात करें तो poco F5 5G आता है उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में, जिसमें आपको मिलेगा आठ जी बी रैम प्लस दो सौ छप्पन जी बी का इंटरनल स्टोरेज। और इसका जो दूसरा वेरिएंट है वो आता है बत्तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में, जिसमें आपको मिलेगा बारह जी बी रैम प्लस दो सौ छप्पन जी बी का इंटरनल स्टोरेज। वहीं vivo V27 का जो प्राइस है वो है बत्तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, जिसमें आपको मिलता है आठ जी बी रैम प्लस एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल स्टोरेज। और इसका जो दूसरा वेरिएंट है वो आता है छत्तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का, जिसमें आपको मिलता है बारह जी बी रैम प्लस दो सौ छप्पन जी बी का इंटरनल स्टोरेज। ये अभी का करंट प्राइस है। लेटेस्ट प्राइस के लिए आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं या फिर वेबसाइट में भी जाके फ्लिपकार्ट एंड अमेजॉन में आप लेटेस्ट प्राइस देख सकते हैं। अब अगर Conclusion का बात करें poco F5 5G और Vivo V27 5G smartphone के बीच में, तो डिस्प्ले दोनों का लगभग अच्छा है, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा better display Poco F5 5G का है। Camera vivo का बहुत ज़्यादा बढ़िया है। बिल्ड क्वालिटी दोनों का ही लगभग एवरेज है। 5G Bands का बात करें तो poco F5 में ज़्यादा 5G Bands मिल जाएंगे आपको। परफॉर्मेंस poco का ज़्यादा अच्छा है। सॉफ्टवेयर भी poco का ज़्यादा अच्छा मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर आपको OS and security update का प्रॉमिस मिल जाता है ब्रांड की तरफ से। बैटरी भी poco में ज़्यादा है, Charging भी poco का ज़्यादा फास्ट है। ऑल ओवर देखा जाए तो poco F5 5G में ज़्यादा प्लस पॉइंट देखने को मिलते हैं यहाँ पर। लेकिन अगर आपको एक अच्छा कैमरा वाला smartphone लेना है तो आपको Vivo V27 5G लेना चाहिए। तो हेड टू हेड कंपेयर में poco F5 5G में बाकी सारा चीज़ थोड़ा सा ज़्यादा है vivo से, लेकिन अगर कैमरा प्रेफरेंस है तो आप vivo ले लीजिए, क्योंकि बाकी सारा चीज़ भी आपको vivo में लगभग ठीक ठाक अच्छा मिल जाता है। तो ये था हमारा comparison video Poco F5 5G और Vivo V27 5G smartphone के बीच में। कोई अगर इंपॉर्टेंट डिटेल में से मिस हो गया तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए। मिलते फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।